हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में। और ट्वेल्थ वालों के लिए हम लेकर आए हैं आज के क्लास में Physics के मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो चलिए बताते हैं, लेकिन इससे पहले आपको पता होना चाहिए कि जो Physics है वो आपके दो पार्टों में बटी हुई है, एक पार्ट ए और दूसरा है पार्ट बी। ठीक है, तो दोनों पार्टों में जो है वो कुल मिलाकर टोटल पाँच यूनिट्स है, यानी कि पाँच इकाइयाँ आपकी बुक में दे रखी हैं। जो पार्ट ए है उसमें दो यूनिट्स है और जो पार्ट बी है उसमें तीन यूनिट्स है। कौन कौन सी है तो वो भी हम आपको बता देते हैं। पार्ट ए में दो यूनिट्स है हमारी, पहली है इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, दूसरी है वो है मैग्नेट, यानी कि विद्युत के बारे में आप पढ़ेंगे और उसके बाद चुंबक के बारे में पढ़ेंगे पार्ट ए में। और उसके बाद बात करें हम पार्ट बी की, तो पार्ट बी में तीन यूनिट्स है। क्या क्या नाम है, एक है लाइट, लाइट का मतलब है प्रकाश, दूसरी है इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स है, ठीक है, और तीसरी जो है वो है हमारी न्यूक्लियस, न्यूक्लियर Physics। यानी कि ये टोटल पाँच यूनिट्स हैं, इन पाँचों यूनिट से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। तो इसीलिए और बहुत सिलेक्टेड क्वेश्चन बताएँगे। अब देखिए दो बुकें होंगी आपके पास, एक ए और एक पार्ट बी, दो बुकें होंगी Physics की। पूरी बुक पढ़ना तो पॉसिबल नहीं है, आपके एग्जाम भी आने वाले हैं एक दो महीने के बाद। तो क्या करना है, जितने भी हम सिलेक्टेड क्वेश्चन बताएँगे वो जो हर साल आते हैं उनकी जो संभावना है आने की वो ज़्यादा है, उन्हीं क्वेश्चंस को केवल बताएँगे। और साथ ही ये भी आपको बता देते हैं कि केवल आप अगर आप जितना हम बता रहे हैं इतना पढ़कर जाते हैं तो ज़्यादा बड़ी बात नहीं कह रहे हैं तो, लेकिन आपके सिक्सटी प्लस नंबर आ जाएँगे बहुत आराम से। लेकिन अगर बात करें सत्तर में सत्तर आने की, तो आपको क्या करना होगा, जितना हम बता रहे हैं वो तो आप पढ़े ही पढ़े, साथ में आप अनसॉल्व ले सकते हैं, मॉडल पेपर ले सकते हैं, आपको खुद भी तैयारी करनी पड़ेगी। जो बच्चा सौ में सौ का सपना देखता है वो ऐसे ही नहीं लाता है, उसको क्या करना पड़ता है, जो इम्पोर्टेंट है, ठीक है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, वो तो पढ़ता ही पढ़ता है, लेकिन बाई चांस अगर वो नहीं आता एग्जाम में, एक दो नंबर वाले जो क्वेश्चन होते हैं खास करके वही परेशान कर देते हैं। तो आपको क्या करना है, मॉडल पेपर से अपने जो भी एक एक नंबर वाले क्वेश्चन है उन पर ध्यान देना है। लेकिन अगर केवल आपको पास होना है तो इतना हम गारंटी देकर बता रहे हैं कि जितना हम आपको इस क्लास में बता देंगे, ये जितने टॉपिक हैं केवल इतने तैयार कर लीजिए, केवल एक बात कह रहे हैं तो आपका पेपर क्लियर हो जाएगा, आप फेल नहीं होंगे, इतना बता दिया है। तो चलिए जो पार्ट ए है जिसमें विद्युत और चुंबक जो यूनिट है, इसके बारे में आज के क्लास में हम बात करेंगे कि क्या-क्या टॉपिक आपको पढ़ना चाहिए। देखिए इधर साइड में लिखा हुआ है लॉन्ग या शॉर्ट, यानी कि जो इधर टॉपिक लिखे हुए हैं ये तो या तो लॉन्ग में आ जाएँगे, लॉन्ग का मतलब है पाँच नंबर में, और या तो शॉर्ट में आएँगे, शॉर्ट का मतलब है तीन नंबर में। अगर ये लॉन्ग में आते हैं तो साथ में इसमें न्यूमेरिकल लग के भी आता है। तो चलिए एक एक क्वेश्चन को बताते हैं। पहला जो टॉपिक है इसमें वो है अक्षीय स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। हर साल एग्जाम में पूछा जाता है, या तो अक्षीय वाला या निरक्षीय वाला। इसमें ई का पूरा ही डेरिवेशन है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकाल कर दिखाई जाती है। कब? या तो अक्षीय और या तो निरक्षीय। हर साल एग्जाम में आता है। अगर आप पूछेंगे दोनों में से ज़्यादा कौन सा इंपॉर्टेंट है तो निरक्षीय वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पर आप देखिए एक पढ़ेंगे तो दूसरा सिमिलर ही है, थोड़ा सा डिफरेंस होता है। देखिए अक्षीय का मतलब क्या होता है, सीधा मतलब अक्ष पर, निरक्षीय में क्या होगा, ऊपर हो जाएगा, यानी कि निरक्ष पर। बस इतना सा डिफरेंस होता है, इसलिए फॉर्मूला भी थोड़ा सा चेंज हो जाता है, बाकी सारा सिमिलैरिटी ही रहती है। एक डेरिवेशन आप पढ़ेंगे तो दूसरा आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी याद रखने में। तो एक तो टॉपिक ये हो गया। दूसरा है टॉपिक हमारा अक्षीय स्थिति में विभव या निरक्षीय स्थिति में विभव। ये हालांकि नहीं आता है इतना एग्जाम में, ये वाला ज़्यादा पूछा जाता है, हर साल एग्जाम में लगभग पूछा ही जाता है। अगर आपके पास अनसॉल्व पेपर है तो उसमें देख सकते हैं, या तो अक्षीय और या तो निरक्षीय वाला एग्जाम में पूछा गया है। और अगर तीव्रता नहीं निकालने के लिए कही जाती है तो विभव निकालने के लिए कहा जाएगा, तो इसलिए हमने यहाँ पर विभव भी लिख दिया है। फिर उसके बाद थर्ड क्वेश्चन की बात करें तो ये भी भाई एग्जाम के पर्पज से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, समांतर प्लेट संधारित्र। ये भी अपने आप में पूरा एक डेरिवेशन है। इसमें एक अलग, इसके भी दो डेरिवेशन है, एक है हमारा केवल समांतर प्लेट संधारित्र और एक होता है पूरा समांतर प्लेट संधारित्र, लेकिन उसमें बीच में पट्टी रखी होती है। कुछ इस तरीके से डायग्राम बनता है, ठीक है। समांतर प्लेट संधारित्र में इस तरीके से होगा, लेकिन जब बीच में पट्टी होगी तो बीच में पट्टी इस तरीके से रख दी जाएगी, ठीक है। तो ये जो बीच में पट्टी वाला है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें तीन चार कंडीशंस लगती हैं, उनके बेस पर ये कंप्लीट होता है। उसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है हमारा u बराबर half epsilon E square, epsilon naught E square ये दे रखा है। ये प्रूवमेंट आता है एग्जाम में, या तो इस तरीके से पूछा जाएगा कि ये यू क्या है, ऊर्जा घनत्व है, ऊर्जा घनत्व क्या होता है इसके बारे में लिखिए और ये इसका फॉर्मूला सूत्र जो है सिद्ध कर कर दिखाइए। फिलहाल ज़्यादातर तो ये सिद्ध करने के लिए ही कहा जाता है कि सिद्ध कीजिए इतना, तो ऐसे आता है तो, तो ठीक है, लेकिन कभी-कभी ऐसे भी पूछ लिया जाए कि यू और ई यानी कि ऊर्जा घनत्व और वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता में रिलेशन क्या है, तो भाई यही रिलेशन है, आपको पता होना चाहिए। दो चार लाइनों का डेरिवेशन है, बहुत आसान है, हमने करवा भी रखा है, जो Physics वाली अलग से प्लेलिस्ट है वहाँ पर। उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या है, विद्युत चालन का मुक्त इलेक्ट्रॉन मॉडल, ये भी पता होना चाहिए, शॉर्ट में पूछ लिया जाता है, लेकिन अगर कहें ज़्यादा नहीं आता है, लेकिन हाँ एक बार नज़र डाल लेनी है आपको। फिर मुक्त इलेक्ट्रॉनों का अनुगमन वेग, अनुगमन वेग लिखकर आए या अपवाह वेग लिखकर आए, दोनों ही बातें एक ही हैं। फिलहाल अनुगमन वेग से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा गया है, ये इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हम तो इसको कहेंगे। और अगर ये पूछा गया है आपके लॉन्ग क्वेश्चन में, बता दिए हैं, अगर ये क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन में आता है तो कैसे आएगा, देखिए ये अपवाह वेग तो पूछा ही जाएगा, इसके बारे में आपको डिटेल में डिस्क्राइब करना पड़ेगा। साथ में इससे पूछा जाता है धारा घनत्व और अनुगमन वेग में रिलेशन, या धारा और, और अनुगमन वेग में रिलेशन। एक देखिए, एक ये रिलेशन होता है आई बराबर N A V D E, ये निकाल कर दिखाना पड़ता है आपको, ठीक है।
ये एक रिलेशन हो गया, इसी क्वेश्चन के साथ पूछा जाता है। देखिए जैसा बता रहे हैं, हो सकता है आपका एडिटी जैसा ही पेपर आ जाए। तो इस वीडियो को अगर आप देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, कैसी लगी कॉमेंट करके भी ज़रूर बताएँ। यहाँ पर अगर ये क्वेश्चन लॉग में आता है तो अनुगमन वेग के बारे में लिखना पड़ेगा और या तो ये वाला प्रूवमेंट देना पड़ेगा आई बराबर N A V D E और या तो ये वाला प्रूवमेंट देना पड़ेगा आपको जे बराबर एन ई वी डी, ठीक है। इन दोनों में से एक डेरिवेशन आता है अगर ये लॉन्ग में आता है, वरना आपको एक न्यूमेरिकल दे दिया जाएगा। लेकिन कंडीशन फिलहाल हमने अभी तक जितने भी सेट देखे हैं उसमें ये क्वेश्चन या तो इसके संग आया है और या तो इसके संग आया। उसके बाद अगला क्वेश्चन है ओम का नियम। ओम का नियम भैया ये तो नाइन्थ क्लास की बात है, तो ये तो ऐसे आ नहीं जाएगा, ट्वेल्थ क्लास में है और ओम का नियम केवल लिखने को दे दिया वी बराबर I R, तो ऐसे तो नहीं आएगा। क्या आएगा? ओम का नियम की निष्पत्ति पूछ ली जाती है कि ओम के नियम की निष्पत्ति कीजिए, पूरा आपको निकाल के दिखाना पड़ेगा। और फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, किरचॉफ के नियम। ये शॉर्ट में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि किरचॉफ के नियम जो है वो लिखिए, दो नियम होते हैं। उसके बाद व्हीट स्टोन सेतु, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके संग अगर ये लॉन्ग में आता है तो साथ में न्यूमेरिकल भी पूछा जाएगा। विभव मापी, ये अपने आप में पूरा एक बहुत लंबा टॉपिक है, इसमें कई सारी हेडिंग्स आपको मिलने मिलेंगी अगर आप पढ़ेंगे। विभव मापी होता क्या है, इसका सिद्धांत क्या है, आप इसका चित्र बनाएंगे, उसकी क्रियाविधि क्या है, और इसके दो डेरिवेशन भी हैं इसमें। तो ये अपने आप में पूरा एक बहुत बड़ा टॉपिक है, अगर आप पढ़ेंगे तो ये आ जाता है एग्जाम में। लेकिन हाँ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं कहेंगे, लेकिन हाँ आ जाता है, तो इस पर भी आप नज़र डाल लें, मतलब कि अच्छे से एक बार पढ़ लें, जिससे कि अगर आ जाता है तो आप लिख सकें। उसके बाद अगला टॉपिक जो है वो है हमारा गॉस की प्रमेय। ये एग्जाम में हो सकता है आपके आ जाए, अगर लॉन्ग में नहीं आएगी तो शॉर्ट में आ जाएगी, शॉर्ट में नहीं आएगा तो वेरी शॉर्ट में आ जाएगा। यानी कि अभी हम देखिए पूरे इस क्लास को बताने के बाद कुछ ऐसे क्वेश्चन बताएंगे जो हंड्रेड इन वन परसेंट आपको पढ़कर ही जाने हैं और हो सकता है आपके एग्जाम में आ भी जाएं, ठीक है। तो देखिए उन्हीं में से एक क्वेश्चन ये भी है गॉस की प्रमेय। गॉस की प्रमेय आपको पढ़कर जाना है और अगर ये लॉन्ग क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में, यानी पाँच नंबर में अगर ये आएगी तो कैसे पूछा जाएगा, गॉस की प्रमेय लिखिए, साथ में उसकी उत्पत्ति कीजिए। यानी आपको या तो ये क्वेश्चन आ गया, ठीक है, अगर ये नहीं आता है तो ऐसे पूछा जाएगा गॉस के प्रमेय लिखिए और इसकी सहायता से कूलाम के नियम की उत्पत्ति कीजिए या वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की उत्पत्ति कीजिए, ठीक है। गॉस के प्रमेय की सहायता से ही इसका डेरिवेशन अपने आप में है, ठीक है। इस तरीके से पूछ लिया गया है, दो क्वेश्चन यहाँ पे बन गए हैं। अगर ऐसे नहीं आता है तो तीसरा क्वेश्चन भी देख लीजिए, गॉस के प्रमेय लिखिए और साथ में अनंत विस्तार वाली चादर के लिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालिए। तो ये तीनों ही इसके डेरिवेशन है।
गॉस की प्रमेय के ही साथ आएँगे अगर लॉन्ग में आता है। वेरी शॉर्ट में आएगा तो केवल गॉस की प्रमेय पूछ ली जाएगी या गॉस का नियम इस तरीके से पूछ लिया जाएगा। तो सबसे पहले आपको अगर लॉन्ग के लिए बेस तैयार कर लीजिए, शॉर्ट में आता है तो भी आप लिख लेंगे, वेरी शॉर्ट आता है तो भी आप लिख लेंगे। सबसे पहली बात यहाँ से देखिए, या तो ये पूछा जाएगा गॉस के प्रमेय और साथ में इसका प्रूवमेंट, या तो गॉस के प्रमेय ये वाला डेरिवेशन पूछ लिया जाएगा, दो क्वेश्चन हो गए। तीसरा है गॉस के प्रमेय और साथ में अनंत विस्तार वाली चादर के लिए ई का मान। तो ये क्वेश्चन यहाँ पर तीन क्वेश्चन हो गए और आपको ये कंप्लीट अच्छे से बिल्कुल रट के जाना है, आप ऐसे समझ लीजिए। फिलहाल आपने अगर मेरी वीडियो देखी होगी तो रटने की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ये टॉपिक बिल्कुल भी आपको नहीं छोड़ना है। अगला जो टॉपिक है वो है हमारा एक समान चुंबकीय क्षेत्र में आवेशित कण की गति। इस टाइप से क्वेश्चन आपका नहीं लिख कर आएगा, ये हमने हेडिंग लिखकर बता दी है, टॉपिक बता दिया है। ये कैसे एग्जाम में आता है कि एक समान चुंबकीय क्षेत्र में आवेशित कण की जो त्रिज्या होती है, त्रिज्या या आवर्तकाल, ऐसे ही आता है क्वेश्चन में। इसका व्यंजक निकाल कर दिखाइए, त्रिज्या ये आती है, ठीक है। यानी अगर आप पूरा हमने यहाँ पर गति निकाल कर दिखा दी थी पूरे डेरिवेशन में, आपने अगर देखा होगा अभी इस टाइम पे हम अनसॉल्व पेपर पर काम कर रहे हैं। अनसॉल्व जो सेट कराया था हमने 2021 का सेट 2 में, उसमें हमने पूरा डेरिवेशन यही वाला क्वेश्चन सॉल्व कराया था। हमने वहाँ पर बताया भी था कि अगर गति आती है तो पूरा डेरिवेशन करेंगे, और अगर आप अगर केवल त्रिज्या पूछी जाएगी तो आप केवल आर का मान निकाल कर दिखा देंगे, आर बराबर एम वी अपॉन में क्यू बी, और अगर आवर्तकाल आ जाएगा तो टी वी निकाल कर दिखा देंगे। और इसी के आगे हमने आपको बताया था अगर आवृत्ति भी आ जाती है तो आप एन निकाल कर दिखा देंगे। ओके, फिलहाल ज़्यादातर इसमें त्रिज्या ही निकालने के लिए कही गई है और ये एज अ फॉर्मूला यूज़ किया गया है न्यूमेरिकल्स में भी। तो इस टाइप के अगर क्वेश्चन आपके न्यूमेरिकल में आते हैं तो आप ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे। उसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है हमारा बायो-सेवर्ट का नियम। ये एग्जाम में आता है, हर साल एग्जाम में लगभग पूछा ही जाता है कि बायो-सेवर्ट का नियम क्या होता है। शॉर्ट में आएगा तो केवल इतना ही पूछा जाएगा, और अगर लॉन्ग में आता है तो साथ में इसके साथ में एक और क्वेश्चन लिख कर आएगा कि वृत्ताकार कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र कितना होता है। तो दोनों अलग-अलग टॉपिक है, लेकिन अगर लॉन्ग में आते हैं तो दोनों एक कंबाइन होकर आएँगे। उसके बाद अगला है एक रिलेशन है सी बराबर one upon under root mu naught और यहाँ पर एप्सिलॉन not ये दे रखा है। ये पूरा एक रिलेशन है किसका, या तो ये रिलेशन ऐसे ही पूछा जाएगा कि आप इसको इस संबंध को प्रूव कर कर दिखाइए, अगर ऐसे नहीं पूछा गया तो ऐसे पूछा जाएगा। यहाँ पर म्यू नॉट क्या है, यहाँ पर म्यू नॉट है चुंबकशीलता, क्या है चुंबकशीलता, और एप्सिलॉन not को तो आप जानते ही होंगे वैद्युतशीलता है, ठीक है। ऐसे पूछा जाएगा चुंबकशीलता और वैद्युतशीलता में संबंध क्या है, तो यही प्रूवमेंट आपको कर कर दिखाना पड़ेगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है दो धारावाही तारों के बीच बल और एम्पियर की परिभाषा, जिसमें दो तार इस तरीके से बनते हैं, वही वाला ये डेरिवेशन है जिसमें मान निकलता है एफ बराबर दो गुणे दस की घात माइनस के साथ कुछ समथिंग था, कंप्लीट नहीं याद है, इंटू में आई स्क्वायर। इस तरीके से डेरिवेशन है, यही वाला वो क्वेश्चन है और हर साल एग्जाम में पूछा जाता है। इस पर लिख लीजिए, एक सौ एक परसेंट हो सकता है आपके एग्जाम में ये आ जाए। उसके बाद अगला क्वेश्चन है एम्पियर का परिपथीय नियम, अगर लॉन्ग में आएगा तो इस तरीके से पूछा जाएगा, एम्पियर का परिपथीय नियम लिखिए और साथ में इसका प्रूवमेंट भी कर कर दिखाइए। और साथ में इसके साथ में अगर निष्पत्ति इसकी नहीं पूछी गई तो ये पूछ लिया जाएगा कि एम्पियर का नियम तो लिखिए ही साथ में, और सीधे तार के लिए सीधे तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र निकालिए, ये वाला ज़्यादा पूछा गया है। इसकी निष्पत्ति नहीं पूछी जाती है, लेकिन इसके साथ में ये डेरिवेशन कई बार पूछा गया है कि अनंत लंबाई के सीधे तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र का व्यंजक। तो इस टॉपिक को भी नहीं छोड़ना है आपको। अगला जो है एलसी परिपथ। एलसी परिपथ ये डायरेक्ट तो नहीं पूछा जाएगा, लेकिन ये प्रूवमेंट पूछा जाता है कि एफ बराबर one upon two pi under root L C, इसका प्रूवमेंट कर कर दिखाइए। तो ये प्रूवमेंट आप पढ़ेंगे एलसी परिपथ में, तो इसको भी कंप्लीट कर कर अच्छे से बस सब आपको पता होना चाहिए कि इसका प्रूवमेंट आप कैसे करेंगे। तो ये तो भाई हो गए लॉन्ग क्वेश्चन, कुछ और बचे हुए हैं ये भी आपको जल्दी से बता देते हैं। अगला जो है हमारा वो फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम, दो नियम है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ट्रांसफार्मर ये लॉन्ग में भी आ जाता है, शॉर्ट में भी आ जाता है। अगर ये आता है लॉन्ग में तो साथ में इसके संग एक न्यूमेरिकल भी पूछा जाएगा। अगर शॉर्ट में आता है तो खाली ट्रांसफार्मर का सिद्धांत पूछा जाएगा और साथ में इसके जो क्रियाविधि है वो पूछ ली जा सकती है। उसके बाद ये क्वेश्चन भी आपको बिल्कुल नहीं छोड़ना है, स्वप्रेरण और अन्योन प्रेरण गुणांक हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में ये ज़रूर आएगा, क्योंकि हर साल आता है। दोनों में से एक ज़रूर पूछा जाएगा, या तो स्वप्रेरण पूछा जाएगा और या तो अन्योन प्रेरण पूछा पूछा जाएगा। और साथ में इसमें अच्छी बात यह है, शॉर्ट में आने के चांस के यहाँ पर शॉर्ट में तो ये आ ही सकता है और ये पाँच नंबर भी बना कर दे सकता है। कैसे? अगर लॉन्ग में आएगा, लॉन्ग में कैसे आएगा, दोनों में से एक पूछ लिया जाएगा और साथ में इसमें एक न्यूमेरिकल दे दिया जाएगा। न्यूमेरिकल भी ज़्यादा बड़ा नहीं होता है, फॉर्मूला आप इस डेफिनेशन में ही पढ़ लेंगे, सारी वैल्यू क्वेश्चन में दे दी गई होंगी। यहाँ पे अगर स्वप्रेरण आता है तो एल का मान पूछा जाएगा, अगर अन्योन प्रेरणा आता है तो एम का मान पूछा जाएगा। बस बहुत बड़े न्यूमेरिकल नहीं आएंगे, बहुत बहुत सिंपल ही पूछा जाएगी, फॉर्मूला बेस्ड जो होते हैं। उसके बाद कुछ वेरी शॉर्ट क्वेश्चन भी हमने लिख रखे हैं, जैसा कि वैद्युत द्विध्रुव ये कई बार पूछा गया है। बल युग्म का आघूर्ण निकाल कर दिखाइए, जिसमें आता है टाउ मैक्स बराबर पीई, ठीक है, तो ये भी डेरिवेशन है। उसके बाद समविभव पृष्ठ आ जाता है, साथ में इसकी विशेषताएं लिखिए। और ये संबंध आता है जे बराबर सिग्मा आई, यानी कि धारा घनत्व और विशिष्ट चालकता, धारा घनत्व विशिष्ट चालकता, ये सिग्मा जो होता है इसको बोलते हैं। इसमें संबंध बताइए, जे बराबर होता है सिग्मा आई।
उसके बाद अगला है वैद्युत फ्लक्स, इस पर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस पर भी आप लिख लीजिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, वैद्युत फ्लक्स भी पूछा गया है कई बार। और आपको पता होना चाहिए, आपने पढ़ा होगा विद्युत चुंबकीय तरंगे चैप्टर जो आपके में है चुंबक में, उसमें कई सारी आपको तरंगे देखी होंगी, उसमें लिखा होगा रेडियो तरंग, एक्स किरणें, गामा किरणें, कई सारी वहाँ पर किरणें तरंगे लिखी हुई हैं, माइक्रो तरंगे है, तो उसी के आपको उसमें सभी की आपको आवृत्ति और जो उसकी तरंग दैर्घ्य है वो लर्न होनी चाहिए। अगर बताएँ उसमें से दृश्य तरंग आपको मिलेगी वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक्स किरण है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, रेडियो इंपॉर्टेंट है। तो पूछ लिया जाता है कि घटते क्रम में लिखिए, बढ़ते क्रम में लिखिए कि बताइए किसकी तरंग दैर्घ्य किसकी कम है किसकी ज़्यादा है, तो ये पूछ लिया जाता है। ऑब्जेक्टिव में भी ये क्वेश्चन आ सकता है, शॉर्ट में भी और वेरी शॉर्ट में। शॉर्ट तो नहीं कहेंगे लेकिन हाँ वेरी शॉर्ट में ये पूछ लिया जाएगा, और या तो आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में और आ भी जाता है, तो आप इस टॉपिक को भी ना छोड़ें। अगला है भंवर धाराएँ। भंवर धाराएँ जो है ये शॉर्ट में आता है या वेरी शॉर्ट में आ जाएगा, और ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। ये सारे क्वेश्चन तो हमने आपको बता दिए हैं कि किस टाइप से पूछे जाएँगे एग्जाम में। ये केवल एक बुक के हैं, पार्ट ए के, जिसमें आप इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेट कवर करेंगे। उसमें केवल देखिए आपके बुक में बहुत सारे टॉपिक हैं, उन्हीं में से ये केवल सिलेक्टेड टॉपिक हमने बताए हैं। आपको पढ़ना सब कुछ है, लेकिन इन टॉपिक्स अगर आप पढ़, अगर आप सारा पढ़ पाए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप नहीं पढ़ने में इतना इंटरेस्ट रखते हैं तो जितने टॉपिक्स हमने बताए हैं उतने तो केवल पढ़ ही लीजिए। लेकिन अगर आप इतने भी नहीं पढ़ पाते हैं तो अभी हम आपको कुछ सिलेक्टेड टॉपिक भी लीजिए बता देते हैं। सबसे पहले इन दोनों में से कोई एक आपको होता है तो निरक्षीय वाला ज़रूर पढ़ लीजिएगा। उसके बाद समांतर प्लेट संधारित्र भी आपको पढ़ना है, जिसमें बीच में पट्टी होती है। तो देखिए दो क्वेश्चन ये हो गए। दो के बाद मुक्त इलेक्ट्रॉन जो मॉडल है ये वाला क्वेश्चन, ठीक है, अनुगमन वेग वाला, तो तीन क्वेश्चन ये हो गए। उसके बाद जो किरचॉफ का नियम भी आ जाता है चार, व्हीट स्टोन सेतु पाँच, गॉस की प्रमेय ये भाई आपको पूरा कंप्लीट पढ़ना पड़ेगा। केवल गॉस की प्रमेय से जब आप एक इसकी एप्लीकेशन पढ़ेंगे तो दोनों आपको बहुत आसान तरीके से आप निकाल सकेंगे, सिमिलर ही है थोड़ा थोड़ा सा, तो ये वाला भी कंप्लीट आपको पढ़ना पड़ेगा। तो चार क्वेश्चन तो ये हो गए। कुल मिलाकर अभी पाँच क्वेश्चन आपके हुए हैं। पाँच के बाद आपको पढ़ना पड़ेगा यहाँ पर बायो सेवर्ट का नियम, ठीक है, बायो सेवर्ट का नियम ये पूरा कंप्लीट आप तैयार कर लीजिएगा। छः हो गए। छः के बाद ये वाला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, धारावाही चालकों के बीच बल, तो आठ क्वेश्चन हो गए। आठ के बाद ये वाला प्रूवमेंट भी नौ, उसके बाद स्व प्रेरण और अन्योन प्रेरण में से एक पढ़ लीजिएगा, तो ये हो गए दस। फैराडे के नियम और ट्रांसफार्मर दोनों ही इंपॉर्टेंट है, ये आपको कंप्लीट करना है। और उसके बाद यहाँ पर फिर तो ये शॉर्ट तो आप पढ़ ही लेंगे, दो दो नंबर के एक एक नंबर में आता है और जरा जरा से क्वेश्चन लिखा ही होता है, इतना तो पढ़ ही लेंगे। यानी कि हमने आपको कुल मिलाकर दस से बारह क्वेश्चन ऐसे बताए हैं, ऐसे टॉपिक बताए हैं, वो भी लॉन्ग के।
जो आपको नहीं छोड़ने हैं। और अगर ये लॉन्ग में आ ही जाता है तो हो सकता है आप पास ही हो जाए केवल इतना ही पढ़ के। पार्ट ए पढ़ के भी बच्चे पास होते हैं, लेकिन कब? जब आप केवल लॉन्ग कर कर आएँगे। अब लॉन्ग कर लेंगे तो दो चार आप शॉर्ट भी कर लेंगे, तुक्के मार के आप एमसीक्यू भी कर लेंगे, तो यानी पास होने भर के नंबर केवल आप इतना पढ़ के भी ला सकते हैं। लेकिन अगर केवल पास होना है, क्योंकि कुल मिलाकर आठ क्वेश्चन आते हैं आपके लॉन्ग में, करने कितने होते हैं? केवल चार लॉन्ग करने होते हैं। इतनी आपके में दे रखी है छूट, इतना सारा दे रखा है, आठ में से केवल चार ही लॉन्ग करने, इतना तो कर ही लेंगे। और लॉन्ग में बता दिया है कि आता है अक्षीय निरक्षीय स्थिति में आ जाता है, समांतर प्लेट संधारित्र जो बीच में पट्टी वाला आ जाता है, दो समांतर धारावाही वो जो बीच में बल होता है एम्पियर की परिभाषा वो आ जाता है, और स्व प्रेरण अन्योन्य प्रेरण में से एक आ जाएगा, साथ में न्यूमेरिकल लग के आ जाएगा। और क्या लोगे भैया, ए पार्ट ए की किताब पढ़ के भी बच्चा पास हो जाता है, इतना आप दिमाग में रख लीजिए। तो लेकिन अगर आपके दिमाग में आ रहा है इस टाइम भी कि हम फेल हो जाएँगे, तो ये आपके दिमाग से निकाल दीजिए, क्योंकि इस क्लास में आपको इतना तो कंफर्म हो गया होगा कि हाँ हम फेल नहीं होंगे। फिर भी कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। इस क्लास में तो हमने आपको पार्ट ए यानी कि पहली बुक के बारे में बता दिया कि किन किन टॉपिक को आपको पढ़ना है। अब हम अगले क्लास में जब मिलेंगे तो पार्ट बी के बारे में भी बता देंगे कि किन किन टॉपिक को आपको पढ़ना है। अगर जो यहाँ पर अच्छे बच्चे हैं वो वीडियो को देख रहे हैं, यानी कि उनको पढ़ाई में मन लगता है, उनको अच्छा लगता है, तो उनके लिए यही सजेस्ट सजेशन यहाँ पर देंगे कि उनको पढ़ना सब कुछ है। सब कुछ का मतलब क्या है, मॉडल पेपर ले लीजिए, पढ़िए बैठ के आराम से। लेकिन यहाँ पर जो सिलेक्टेड टॉपिक लिखे हुए हैं, इन टॉपिक को कृपया करके छोड़िएगा मत, मतलब कि इनको भी नज़र डाल लीजिएगा, अच्छे से याद कर लीजिएगा। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। इस क्लास में इतने ही रखते हैं, अगले क्लास में मिलेंगे तो पार्ट बी के भी हम इम्पॉर्टेंट आपको बता देंगे। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।